दिल्ली में हुए बवाल के बाद आम जंता से शांति की अपील करने के लिए एडी जी बरेली अम्रोहा पहुँचे उन्हों ने शेहर की सडकों पर उतर कर जायजा लिया एडी जी बरेली ने एसपी के साथ मिलकर शेहर के लोगों से बात की और किसी भी प्रकार की अफवा पर ध्यान ना देने और आराज़क तत्व की तुरंत जानकारी देने की अपील की साथी दिल्ली से लोटने वाले लोगों पर भी निगाहा बनाए रखनी की बात कही दर असल दिल्ली में हुए बवाल के बाद जो लोग अमरोहा लोटकर आ रहे हैं उन सभी पर अमरोहा पूलिस की निगाहा है साथी सोशल मीडिया पर अफवा फिलाने वालों पर भी नजर बनाए हुए हैं अमरोहा में ADG बरेली अविनास चंदर प्रशासनी कमले के साथ शांती की अपील करने के लिए पहुचे ADG बरेली जोन अविनास चंदर ने इस दोरान पतरकारों से बाचित में की जिसमें उन्होंने कहा कि जो लोग अफवा फिला रहे हैं और जो लोग शांती विवस्था को बिगाड़ना चाहते हैं उन लोगों पर पूलिस की पैनी नजर है और किसी भी हाल में शेहर का महोल बिगाड़ने नहीं दिया जाएगा अमरोहा से समधाता महुम्मद आसीफ की रिपोर्ट कि उसको लेकर के सेंस्टिव्टी बढ़ गई है तो यह सबसे अन्रोद करता हूं कि सारे लोग उसी तरह का सयोग देते रहेंगे और कस्बे का अमन्चैन भाईचारा आपसी सवार्द लाइन ओर मेंटेन करेंगे और उसमें सयोग करेंगे कुछ लोग खुराफाती होते हैं जो अमन्चैन में खलल डालते हैं तो ऐसे लोग के लिए भी मैं संदेश देना चाहता हूं कि वो ऐसी अपनी हरकतों से बाजाएं और पुलिस का वो भी सयोग करें हम सब मिल करके एक अच्छा वातावरणिया क्रियेट करना चाहते हैं इससे आपसी भाईचारा बना रहा है और जो भी तीस तेवार आगे आने वाला है होली आने वाला है और भी तेवार आने वाले हैं वो आपसी भाईचारे से निक्टे है इस तरह की तैयारियां की जा र कर रहे हैं पुलिस का बहुत अच्छा डिप्लाइमेंट हम लोग करेंगे ब्रीपिंग करके जिससे हमारी कल की जो नमाज है वो सकुषल संपन्नौ और कहीं पर कोई लोग लोटे हैं जो हम रहा के उन लोगों को भी ट्रैस किया जा रहा है उनके उपर हमारी नजर है जो भी इंपुट हमें पल-पल जो बदलती परिस्थिती है उस पर हम लोग नजर रखे हैं और जैसी अपेक्षित कारवाई है वो की जा रही है जैबीडी बैंक्वेट्स लाए हैं इंक्रेडिबल मारिज पैलेस राजगराना और जैबीडी बैंक्वेट्स एंटर्पाने के लिए बेल इकन को खिलिक कर हमारी चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें हैंने वाद